वेलकम करता हूँ आप सभी को यूट्यूब चैनल NursingGyan में। आप देख रहे हैं NursingGyan GNM first year psychology sociology यानी बिहेवियर साइंस डिफिनीशन नंबर चौथा, और यह आखिरी जो है वीडियो है डिफिनीशन का, बिहेवियर साइंस का, GNM 1st year का। इसके बाद हम लोग जो है आप लोग जो कहिएगा ऑब्जेक्टिव तो ऑब्जेक्टिव, या कहिएगा सब्जेक्टिव कराइए तो सब्जेक्टिव ही शुरू करेंगे, ठीक है। चलिए, और यह सब नोट्स आपको NursingGyan डॉट कॉम गूगल पर मिल जाएगा। पहला है समाज, सोसाइटी क्या होता है। देखिए, समाज एक अमूर्त अवधारणा है जो एक समूह के सदस्यों के बीच पाए जाते हैं। जो क्या होता है, एक समूह के सदस्य, मतलब एक समूह ग्रुप है, ग्रुप, ग्रुप सदस्य ही मिलकर बना होता है, तो एक समूहों के सदस्यों के बीच पाए जाते हैं, आपसी संबंधों की संपूर्णता का बोध कराती है। तो समाज जो है यह एक संबंध को बताता है, एक दूसरे के बीच के सम-, संबंधों को बोध कराता है, ठीक है। यह एक अमूर्त अवधारणा है जो सदस्यों के बीच में पाई जाती है किसी समूह के, जैसे एक गांव है, ठीक है, उस गांव में बहुत सारे लोग रहते हैं समूह में, लेकिन क्या होता है कि यह समूह जो है इनके बीच में समूह जो सदस्य है उनके बीच आपसी संबंधों की बोध कराता है, और यही जो है आपके समाज होता है, ठीक है। प्राथमिक समूह, प्राइमरी ग्रुप। अब आता है ग्रुप में बहुत सारे ग्रुप है, एक है प्राइमरी, एक है सेकेंडरी। प्राइमरी ग्रुप उस समूह को प्राथमिक समूह कहा जाता है जिसके सदस्यों में आमने सामने के संबंध पाए जाते हैं, अर्थात सदस्य प्रत्यक्ष रूप से एक दूसरे के संपर्क में रहते हैं। प्राथमिक समूह वह समूह होता है जिसमें जो ग्रुप होता है, इस ग्रुप में जो भी व्यक्ति है, इस व्यक्ति, एक व्यक्ति यहाँ, एक व्यक्ति यहाँ, एक व्यक्ति यहाँ, एक व्यक्ति यहाँ, तो इन व्यक्ति में डायरेक्ट आमने सामने के संबंध होते हैं, डायरेक्ट प्रत्यक्ष संबंध होते हैं, घुमावदार नहीं होते हैं कि चाचा के चाची के चाचा के चाची, ऐसे वाला संबंध नहीं होता है, डायरेक्ट संबंध होते हैं, भाई का, चाचा का, चाची का, माता पिता का डायरेक्ट संबंध होते हैं, ठीक है, और वही प्राइमरी ग्रुप होता है। और डायरेक्ट संबंध में जाहिर सी बात है कि अगर प्रत्यक्ष संबंध होगा तो प्रत्यक्ष संबंध में कितना कम सदस्य रहते हैं, इसीलिए प्राइमरी ग्रुप जो है छोटा ग्रुप होता है, ठीक है, जिसमें एक दूसरे के डायरेक्ट संबंध होते हैं। सेकेंडरी ग्रुप है, अब सेकेंडरी ग्रुप डायरेक्ट नहीं होगा, इसमें इनडायरेक्ट होगा, समझ गए। उस समूह को द्वितीयक समूह कहते हैं जिसके निर्माण के लिए आमने सामने के संबंध तथा घनिष्ठता की कोई आवश्यकता नहीं होता है। सेकेंडरी अगर समूह का निर्माण करना है द्वितीयक समूह का, तो इसके लिए कोई जो है फिक्स नहीं है कि एक दूसरे के डायरेक्ट संबंध ही हो या फिर एक दूसरे के बीच घनिष्ठता हो, ऐसा नहीं है, ठीक है। मतलब कहने का मतलब है कि कोई अगर व्यक्ति, अ, हम बिहार के रहने वाले हैं और कोई व्यक्ति अगर, अ, यूपी से आ गया और उससे भी हम जान पहचान कर लिए, कुछ दिन वो हमारे समूह में रहा, तो वह एक द्वितीयक समूह हो जाएगा। या यूँ कहें कि जैसे एक सैनिक का टुकड़ी है, ठीक है, जैसे सैनिक होता है इंडिया लेवल पर, सेंट्रल लेवल पर काम करता है लोग, जैसे पंद्रह बीस सैनिक का एक ग्रुप बनता है, ठीक है, सदस्य होते हैं पंद्रह सैनिक। अब ये पंद्रह सैनिक ऐसा तो नहीं है कि सबसे आपको पहले से जान पहचान ही है, कोई किसी स्टेट का, कोई किसी स्टेट का, कोई किसी स्टेट का, लेकिन सब मिलकर एक ग्रुप में रह रहा है, तो वह सेकेंडरी ग्रुप होगा। लेकिन क्या है, सब में एक दूसरे के डायरेक्ट संबंध नहीं है, ठीक है, सब एक दूसरे के बीच कोई घनिष्ठता नहीं है, लेकिन चूँकि उसको देश के रक्षा के लिए एक ग्रुप में बनाया गया है, उसमें पंद्रह लोग हैं, तो पंद्रह लोग हैं तो पंद्रहों में तो संबंध ही होगा ही होगा, भले ही टेम्पोररी संबंध हो, घनिष्ठता पहले से नहीं हो, ठीक है, डायरेक्ट संबंध ना हो, लेकिन दोस्ती का ही रिश्ता लेकिन होगा तो ज़रूर। तो ये द्वितीयक समूह होता है। द्वितीयक समूह में उन गुणों का अभाव पाया जाता है जो प्राथमिक समूह में होते हैं। प्राथमिक समूह में जो प्यार, जो घनिष्ठता, जो लगाव होता है वो सेकेंडरी ग्रुप में नहीं होता है, क्योंकि सेकेंडरी ग्रुप में सब एक दूसरे के प्रत्यक्ष संबंधी नहीं रहते हैं, ठीक है, समझ गए। चलिए अब यहाँ पे है सामाजिक स्तरीकरण, स्ट्रैटिफिकेशन, सोशल स्ट्रैटिफिकेशन। सामाजिक स्तरीकरण का मतलब होता है कि समाज के स्तर पर बांटना, ठीक है, पेशा के आधार पर काम को बांटना। देखिए, सामाजिक स्तरीकरण का मतलब है समाज की विभिन्न ऐसी अस्थायी श्रेणियां और समूह में विभाजन से है जो उच्चतर और अधीनता के संबंधों से परस्पर संबंध है। सामाजिक सोशल स्ट्रैटिफिकेशन कहने का मतलब होता है कि यह एक स्तर होता है, ठीक है, यह एक लेवल होता है जिसमें व्यक्ति के उसके पेशा के आधार पर, ठीक है, उसके कामकाज के आधार पर ये जो है उसको बांटा जाता है, ठीक है, उसको जो है एक स्तर में बांटा जाता है। जैसे देखते होइएगा कि जो बिजनेसमैन रहता है तो वह अपना बच्चे का शादी ज़्यादातर बिजनेसमैन से ही करता है, ठीक है। अगर कोई बड़ा बिजनेसमैन है तो वो बीस चालीस हज़ार सरकारी नौकरी कमाने वाला से थोड़ी ना करेगा, वहीं पे औकात पता चल जाता है सरकारी नौकरी वाला का। और अगर सरकारी कोई नौकरी वाला है, मैं बता दूँ, अगर कोई सरकारी नौकरी वाला है तो वह उसके लेवल का या इसके नीचे के लेवल के प्रति यह सरकारी नौकरी वाला औकात दिखाएगा, लेकिन जैसे ही इससे ऊपर लेवल होगा बिजनेस वाला, सीधे इस सरकारी नौकरी वाला को निगलेक्ट कर देता है, क्योंकि जानता है बिजनेसमैन वाला, बिजनेसमैन वाला अगर कोई अच्छे खासे बिजनेसमैन है, इसके सामने सरकारी नौकरी वाला नहीं टिक सकता है, क्योंकि सरकारी नौकरी में कितना कमाइए, पचास साठ हज़ार एक लाख रुपया मिलेगा महीना। बिजनेसमैन है तो उसका कोई लिमिट नहीं है, उसका अपना मन का राजा है, वो सीधा साइड कर देता है, ठीक है, और वहीं पर औकात पता चल जाता है सरकारी नौकरी वाला का। जो सरकारी नौकरी वाला अपना दम दिखाता है अपने से नीचे घर वालों के सामने कि हम ये लेंगे वो लेंगे, तुम हमारे लेवल के नहीं हो, हम शादी नहीं करेंगे, ठीक है, इस प्रकार से इन लोगों को पता चल जाता है इनसे ऊपर वाला से जो बिजनेसमैन है, वो कभी करेगा बीस पचास, वो अपने लेवल का खोजता है भाई। वो बिजनेसमैन अगर करोड़ों में है तो करोड़ों वाला से शादी करेगा, वो जाएगा पच्चीस पचास हज़ार कमाने वाला से करने नहीं करता है, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं। आप खुद समझिए कि कोई, कोई एक व्यक्ति है, ठीक है, कोई एक लड़की है, अगर उसको बैंक में जॉब हो गया या कहीं जॉब हो गया अच्छे खासे सरकारी, वो किसी, किसी भी बेरोजगार आदमी से शादी कर सकता है? नहीं कर सकती है। उसको चाहिए कि भाई हम इस लेवल में हैं तो हम इसी लेवल से शादी करेंगे, लड़की सब, ठीक है। लड़का तो मान गए कि चलो भाई वो जॉब में है तो वह जो है नहीं भी जॉब वाली लड़की उससे भी शादी कर, कर लेता है और होता भी है। लेकिन लड़कियों में खासकर देखा जाता है कि जिसको जॉब हो गया वह कभी भी नॉर्मल लड़का से शादी नहीं करेगा, वो उसको भी जॉब वाला ही चाहिए, उससे ऊपर का ही चाहिए, ठीक है, ये चीज़ें होता है। तो यही सामाजिक स्तरीकरण के मतलब ही होता है कि उसके एक लेवल, एक स्तर में एक ऐसे समूह जो किसी दूसरे समूह से संबंधित रखता है, ऐसे समूहों में एक दूसरे से परस्पर जो है उनके संबंध में विभक्त होते हैं, ठीक है। अस्थायी श्रेणी और समूहों में विभाजन से है, मतलब एक विभाजन, जैसे मान गए पंडित है, ठीक है, मैं एग्जाम्पल पंडित है, लोग कहता है कि पंडित है, पूजा कराता है, ये वो डिश that बहुत सारा, लेकिन वह एक उसका सामाजिक आधार पर उसे स्तरीकरण मिला है, उसे सोशल स्ट्रैटिफिकेशन के अंदर है, वो वह सामाजिक स्तरीकरण के अंदर है, जो उसके, जो उसके पेशा के हिसाब से, जो उसके जाति के हिसाब से उसको पेशा मिला है। जैसे इसी प्रकार से कोई अगर ठाकुर है, ठीक है, उसका क्या काम है, समाज ने उसको समाज में जो एक ऐसा स्तर मिला है जो उसके जितने भी समूह, जो जितने भी ठाकुर होंगे उन सब का जो जातीय पेशा है वह है क्या चीज़, फेशियल वगैरह ये सब करना, उससे करके अपना जीवन यापन लोग करता है, ठीक है। तो ये सब ऐसा नहीं है कि अभी स्टार्ट हुआ है, ये सब एक सोशल स्ट्रैटिफिकेशन है, सामाजिक स्तरीकरण है, जो व्यक्ति को उसके विभाजन से संबंधित रखता है और यह विभाजन उसके पेशा पर हो सकता है, ठीक है, उसके अलग-अलग तरीकों से विभाजन हो सकता है, विभाजन किया गया हो, ठीक है, तो यही स्तरीकरण होता है। डिजेबिलिटी अपंगता, अपंगता कहने का मतलब है जो व्यक्ति जन्म से या दुर्घटना के कारण शारीरिक विकृतियों तथा मानसिक अक्षमताओं से पीड़ित है, विकलांग कहलाता है, हैंडीकैप्ड या डिजेबल कहलाता है। विकलांगता का मतलब होता है कि जो बहुत सारे ऐसे विकलांग होते हैं जो जन्मजात होता है, जो जन्म से ही मौजूद होता है, ठीक है। बहुत ऐसे विकलांग व्यक्ति होते हैं जो जन्म से तो ठीक रहते हैं, लेकिन आगे चल के किसी दुर्घटना के कारण उनका शरीर का कोई हिस्सा या शरीर जो है किसी न किसी विकृति से ग्रसित हो जाते हैं, मानसिक अक्षमता से पीड़ित हो जाते हैं और वही विकलांग कहलाता है, ठीक है। चलिए, बेरोजगारी क्या होता है? अनएम्प्लॉयमेंट। बेरोजगारी जब किसी व्यक्ति के पास जीविका अर्जित करने का कोई साधन नहीं हो, मतलब कमाने का कोई साधन नहीं हो, नहीं होता है एवं वह आर्थिक रूप से आत्मनिर्भर होता है तो उसे बेरोजगार कहते हैं, ठीक है। जब कोई व्यक्ति है उसे जीविका अपन जीवन चलाने के लिए कोई साधन नहीं होता है, जीविका अर्जित करने के लिए कोई साधन मौजूद नहीं होता है और वह खुद पर आर्थिक रूप से निर्भर होता है तो उसे बेरोजगार कहते हैं, बेरोजगारी कहते हैं, समझ गए। और अभी देश में बेरोजगारी का क्या हाल है आप लोग जानते ही हैं, इसमें कहने की कोई बात नहीं है, ठीक है। चलिए, समुदाय क्या है, कम्युनिटी क्या है? कम्युनिटी समुदाय व्यक्तियों का समूह है। समुदाय क्या है? व्यक्तियों का समूह है जो समीप छोटे क्षेत्रों में निवास करते हैं तथा समान जीवन व्यतीत करते हैं। अब एक कम्युनिटी कोई बड़े लेवल पर बात नहीं किया जाता है, कम्युनिटी छोटे-छोटे मोहल्ले गांवों के ऊपर बात किया जाता है, ठीक है। समुदाय जो होता है व्यक्तियों का समूह होता है और यह व्यक्ति जो है एक टोला बनाकर भी, ठीक है, एक मोहल्ला बनाकर भी लोग रहता है। तो उस हिसाब से समुदाय व्यक्तियों का समूह है जो एक निकट छोटे क्षेत्र में निवास कर। ऐसा नहीं है कि समुदाय एक बड़े क्षेत्र की बात होता है, समुदाय में छोटे क्षेत्रों की बात होती है, छोटे-छोटे और समान जीवन लोग यहाँ पे व्यतीत करते हैं, समझ गए। संस्कृति क्या होता है, कल्चर क्या होता है? संस्कृति सब संस्कृति भाषा से, संस्कृत भाषा से प्राप्त हुआ है। संस्कृति जो है संस्कृत भाषा से प्राप्त हुआ है। संस्कृति का अर्थ है विभिन्न संस्कारों द्वारा सामूहिक जीवन के उद्देश्यों के प्राप्ति करना। देखिए, संस्कृति विभिन्न संस्कारों के द्वारा आप अपने जीवन को उद्देश्य के प्राप्त करते हैं, ठीक है। समाजशास्त्र के अंतर्गत संस्कृति सीखे हुए व्यवहारों की वह समग्रता है जिसमें कि बच्चे का व्यक्तित्व पलता और पनपता है। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर आप ले लीजिए, जैसे कोई भी कल्चर, आपके सभी धर्मों में अलग-अलग संस्कृति है, कल्चर है, तो सब अपने माता-पिता से सीखे रहते हैं, ठीक है। वह अपने पीढ़ी दर पीढ़ी सीखते हुए आते हैं अपने कल्चर को, और उसी अनुसार वह अपने आगे समाज में चीज़ों को चलता है, पलता पनपता है व्यक्ति इसी में रहकर, अपने ही कल्चर में रहकर, ठीक है ना। तो वही कहता है संस्कृति जो है संस्कृत भाषा से प्राप्त हुआ है, जिसका अर्थ होता है विभिन्न संस्कारों द्वारा सामूहिक जीवन के उद्देश्य की प्राप्ति करना, कि जीवन का क्या उद्देश्य है, यह समूह में रहकर प्राप्ति करना। समाजशास्त्र के अंतर्गत जो संस्कृति होता है यह सीखे हुए व्यवहार की एक समग्रता होता है, जिसके कि बच्चों को, बच्चे की जो व्यक्तिगत है वह पलता और पनपता है इसी संस्कृति से ही, ठीक है। अब आता है नेशनल इनकम। नेशनल इनकम मतलब राष्ट्रीय आय। राष्ट्रीय आय से तात्पर्य अर्थव्यवस्था द्वारा पूरे वर्ष के दौरान उत्पादित अंतिम वस्तुओं व सेवाओं के शुद्ध मूल्य के योग से होता है, जिसमें विदेश से अर्जित शुद्ध आय भी शामिल होता है। तो राष्ट्रीय आय क्या होता है, नेशनल इनकम क्या होता है कि नस, यह एक अर्थव्यवस्था का आपका इकोनॉमिक्स का यह वर्ड है जो आपको इकोनॉमिक्स में पढ़ना है, बट समाजशास्त्र में आपको अपने देश के देश के आय के बारे में जानना है तो आप देश के आय के बारे में कैसे जानेंगे? तो राष्ट्रीय आय से तात्पर्य है अर्थव्यवस्था द्वारा पूरे वर्ष के दौरान, यानी एक वर्ष के दौरान जितने भी उत्पादित वस्तु है, अंतिम वस्तु है वो, और सेवाओं के शुद्ध मूल्य और उसके शुद्ध मूल्य से होता है, और इसमें विदेशी अर्जित शुद्ध आय भी शामिल होता है। ठीक है, बजट क्या होता है? बजट बजट जैसे आप लोगों को पता होगा कि हर साल सरकार बजट पेश करती है। तो बजट एक निश्चित समय अवधि के लिए तैयार किया जाने वाला अनुमानित आय एवं व्यय का लेखा जोखा होता है, बजट कहलाता है। देखिए, बजट एक पूरे साल के लिए पेश किया जाता है जो एक निश्चित समय अवधि के लिए होता है, यानी एक साल के लिए होता है। ठीक है, बिहार इंडिया में एक निश्चित समय अवधि के लिए तैयार किया जाने वाला अनुमानित आय और व्यय, मतलब किस विभाग में कितना आय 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 होगा, कितना खर्च होगा, इनका लेखा जोखा जो है बजट कहलाता है। समझ गए। वेश्यावृत्ति प्रोस्टिट्यूशन क्या होता है? तो वेश्यावृत्ति अवैध यौन संबंधों पर आधारित कमाने का एक तरीका है जिसका आजीविका से संबंध है। देखिए, वेश्यावृत्ति भले हम और आप इसको गलत मानते हैं, लेकिन वेश्यावृत्ति उनके हिसाब से जो लोग इस पेशे में हैं, प्रोस्टिट्यूशन में, यह एक आजीविका, मतलब यह जीवन के लिए एक जो है आपके क्या चीज़ है, अर्निंग का एक बेस है, आजीविका पर आधारित है। ठीक है, यह भले ही अवैध यौन संबंध पर आधारित एक कमाने का तरीका है जिसका सीधा-सीधा मतलब है आजीविका प्राप्त करना। ठीक है, यानी कुछ कमाई करना। अब आता है समाजीकरण, सोशलाइजेशन। सोशलाइजेशन क्या होता है? तो सोशलाइजेशन समाजीकरण जो होता है, समाजीकरण मनुष्य को सामाजिक बनाकर उसे मानवीय समाज का सदस्य बनाता है। जिस प्रकार द्वारा, जिस प्रक्रिया द्वारा मनुष्य को सामाजिक बनाया जाता है उसे समाजीकरण कहते हैं। सीधा सीधा समझा जाए, समाजीकरण सोशलाइजेशन का मतलब होता है कि समाज में ढालना, समाज में सामाजिक हिसाब से चलना। तो समाजीकरण मनुष्य को सामाजिक बनाकर उसे मानवीय समाज का सदस्य बनाता है, और जिस प्रक्रिया के द्वारा मनुष्य को सामाजिक बनाया जाता है उसे ही हम लोग समाजीकरण कहते हैं। यानी समाजीकरण यानी समाज में ढालना ही समाजीकरण कहलाता है। ठीक है, ये हो गया। अब आता है ईदम। ईदम कहने का मतलब होता है, ये सब साइकोलॉजी का वर्ड है। ठीक है, आईडी को हम लोग ईदम कहते हैं। ठीक है, ईदम सबसे पहले किस पर काम करता है? तो अनकॉन्शियस लेवल पर काम करता है। समझ गए। यह जो है आपके आग्रहों, आवश्यकताओं और इच्छाओं को संतुष्ट करने के लिए काम करता है। ईदम जो होता है यह आपके वास्तविकता से इस पर कोई संबंध नहीं होता है। आईडी हमारा, देखिए आईडी ईगो और सुपर ईगो, यह तीनों हमारे माइंड का क्षेत्र है, ठीक है, मस्तिष्क का एक क्षेत्र है जो साइकोलॉजी के अनुसार, साइकोलॉजी के अनुसार इसी तीन भागों में बांटा गया है। जो इदम होता है, आईडी जो होता है, यह एक आपके व्यक्तित्व को प्रकट करता है, व्यक्तित्व को, आपके पर्सनालिटी को दिखाता है, जिसका वास्तविकता रियलिटी से कोई संबंध नहीं होता है, समझ गए। और यह आपके अनकॉन्शियस मतलब अचेतन स्तर पर काम करता है। यह आपको द्वारा आवश्यकताओं और इच्छाओं को संतुष्ट करने के लिए काम किया जाता है, समझ गए। यानी कोई व्यक्ति है, कोई व्यक्ति है तो आईडी उस व्यक्ति के व्यक्तित्व को बताएगा और यह बताएगा कि आईडी उसके वास्तविकता से कोई लेना देना नहीं है, ठीक है। और आईडी जो है किसी व्यक्ति के अंदर उसके आवश्यकताओं को और उस, उसके इच्छाओं को संतुष्ट करने के लिए काम करता है, समझ गए। चलिए, ईगो क्या होता है, ईगो भी समझ लीजिए। ईगो वास्तविकता के सिद्धांत पर काम करता है, समझिएगा, ईगो वास्तविकता के सिद्धांत पर काम करता है, समझ गए। इसमें मानव दिखाई देने वाली स्थिति एवं वस्तुओं के बारे में विचार करता है, समझ गए। ईगो अहम में वास्तविकता पर काम करता है, जो दिखता है उसी पर व्यक्ति बात विचार करता है, समझ गए। इसीलिए यह वास्तविकता पर काम करता है। आपका चेतन मन, कॉन्शियस लेवल, आपकी पहचान का वह हिस्सा है जिसे आप अपना स्वयं मानते हैं, ठीक है। यह व्यक्ति के अंदर एक स्वयं को दिखाता है, ठीक है, स्वयं के पहचान के बारे में बताता है। यह चेतना लेवल पर काम करता है, बातें को समझ गए। ईगो होता है, ईगो में वास्तविकता पर काम होता है, इसीलिए जो दिखता है उसी के बारे में आदमी सोचता है, समझ गए। Ego, super ego, super ego जो होता है, यह आपके सुपर ईगो मुख्य रूप से मनुष्य को उसके माता-पिता द्वारा सिखाया गया एक सांस्कृतिक नियम है, ठीक है, जो इंटरनलाइजेशन प्रभाव व्यक्त करता है, जो कि मनुष्यों को मार्गदर्शन और प्रभाव लागू करने में मदद करता है। यानी, यानी सुपर ईगो के बात बारे में बात किया जाए तो सुपर ईगो मुख्य रूप से यह माता पिता द्वारा बच्चे को सिखाया जाता है, ठीक है, यह एक प्रकार से नियम होता है, बातें को समझ गए, जो इंटरनलाइजेशन प्रभाव व्यक्त करता है। जैसे किसी व्यक्ति को अगर आपको बच्चे को अच्छे व्यवहार, अच्छे बुद्धि देना है तो उसके लिए माता पिता उसको अच्छे चीज़ें सिखाते हैं, ठीक है, अपने व्यवहार को अच्छे सुदृढ़ करने के लिए। उसमें लोग नहीं कहता है कि इसके माता पिता इसको क्या सिखाए हुए हैं, ये किसी को इज्जत नहीं कर रहा है। तो पराहम सुपर ईगो माता पिता के द्वारा सिखाया गया एक नियम होता है जो व्यक्ति के अंदर उसके इंटरनलाइजेशन प्रभाव व्यक्त करता है, जो मनुष्यों को मार्गदर्शन और प्रभाव लागू करने में मदद करता है। तो ये हो गया आपका सुपर ईगो, और इस हिसाब से मैंने आपको बता दिया। और यहाँ पे आपका बिहेवियर साइंस हो गया, बिहेवियर साइंस का जो डिफिनीशन था चौथा आपका समाप्त हो गया। यह सब के सब चारों वीडियो जो मैंने आपको कराया डिफिनीशन का, यह सारा के सारा नोट्स आपको NursingGyan डॉट कॉम पर फर्स्ट ईयर बिहेवियर साइंस के अंदर क्यूबी definition के अंदर आपको मिल जाएगा। ठीक है, चलिए मिलेंगे अगले वीडियो में। अपना ख्याल रखिएगा। धन्यवाद।